अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel Farsha food fusion. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक हैं। आज हम बनाएंगे Suji Halwa, लेकिन साथ ही हम इसमें एक नया इंग्रेडिएंट ऐड करेंगे जो कि है मैंगोज़। तो फिर चलिए Mango Suji Halwa बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इंग्रेडिएंट देख लेते हैं। हमने यहाँ पर लिए हैं दो मैंगोज़ जो कि हाफ राइप है। इसे हमने छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है। आप चाहें तो किसी भी शेप में कट कर सकते हैं। और ये पूरी तरह से पक्के नहीं हैं, ये हाफ राइप है। इसके बाद हम लेंगे सूजी या रवा four tablespoon, sugar one cup और लास्ट में हम लेंगे ये कुछ ड्राई फ्रूट्स, तीन से चार इलायची और हाफ टेबलस्पून इलायची पाउडर। सबसे पहले हम सूजी को रोस्ट कर लेंगे। एक पैन लेंगे, उसे हम हाई फ्लेम पे रखेंगे। इसके बाद हम इसमें दो से तीन टेबलस्पून घी ऐड करेंगे और साथ ही हम इसमें इलायची भी ऐड कर देंगे। घी में जब इलायची थोड़ा रोस्ट हो जाए फिर उसके बाद हम इसमें सूजी ऐड कर देंगे और फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे। सूजी को हमें गोल्डन ब्राउन करना है, इसलिए हम इसे कंटिन्यू स्पून से इस तरह से चलाते रहेंगे। सूजी का कलर चेंज हो गया, ये थोड़ा रोस्ट हो चुकी है, लेकिन अभी हमें इसे और रोस्ट करना है। और बस ये गोल्डन ब्राउन रोस्ट हो चुकी है। अब हम फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे प्लेट में निकाल लेंगे। एक कढ़ाई लेंगे, उसे हाई फ्लेम पे रखेंगे। इसके बाद हम इसमें वन ग्लास वाटर ऐड करेंगे और साथ ही हम इसमें शुगर ऐड कर देंगे जो कि है वन कप। स्पून से इसे मिक्स कर देंगे ताकि शुगर पानी में पूरी तरह से डिज़ोल्व हो जाए। शुगर पानी में पूरी तरह से डिज़ोल्व हो चुकी है और पानी में बॉईल भी आना स्टार्ट हो गया है। तो अब हम इसमें कटे हुए मैंगोज़ ऐड कर देंगे और दस मिनट के लिए हम मैंगोज़ को लो फ्लेम पर कुक करेंगे ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। दस मिनट हो चुके हैं, चलिए अब हम इसे ओपन करके देखते हैं। मैंगो थोड़े सॉफ्ट हो चुके हैं, लेकिन हम इसे पाँच मिनट के लिए और कुक करेंगे। और अब पाँच मिनट के बाद फिर एक बार चेक करते हैं इसे। और यहाँ पर मैंगोज़ पूरी तरह से सॉफ्ट हो चुके हैं। बस अब हमें इसे और कुक नहीं करना है। अब हम इसमें सूजी ऐड कर देंगे।
और इसे मिक्स कर देंगे। इसमें हमें और पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। सूजी को हमें इतना पकाना है कि ये हलवा बन जाए। पाँच मिनट के लिए हम सूजी को लो फ्लेम पर ढक के रख देंगे। पाँच मिनट के बाद हम इसे चेक करते हैं। सूजी अभी पूरी तरह से कुक नहीं हुई है। इसे हम पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर और कुक करेंगे। और अब हम इसमें इलायची पाउडर ऐड कर देंगे और इसे लिड लगाकर पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर कुक होने देंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं, चलिए एक बार फिर से चेक करते हैं। सूजी भी पूरी तरह से कुक हो चुकी है। Mango Suji halwa रेडी है। फ्लेम को हम ऑफ कर देंगे। चलिए अब हम Mango Suji Halwa सर्व करते हैं। एक सर्विंग प्लेट लेंगे और उसमें हम Mango Suji Halwa सर्व करेंगे। सूजी का हलवा आपने बहुत खाया होगा, लेकिन मैंगो के साथ इसे एक बार ट्राई करके ज़रूर देखें। सूजी के साथ मैंगो का खट्टा मीठा फ्लेवर जो कि बहुत ही ज़्यादा यम्मी लगता है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी। ऊपर से हम इसमें कुछ कटे हुए ड्राई फ्रूट्स स्प्रिंकल कर देंगे। Mango Suji Halwa खाने के लिए रेडी है। ये बहुत ही क्विक, इजी और सिंपल रेसिपी है। आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें। फिर मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमान अल्लाह।